आज हम लोग डियाई में कुछ और भी प्रॉब्लेम्स लेकर के हम लोग आ गया रहे हैं देख रहे हैं फिगर सब्सक्राइब आजरा रहा है यह से अधर सब्सक्राइब अधर अधर एक टेबल भी है एक पाई चार्ट भी है और उसको पड़कर के तब कोश्यन का जवाब देना है तो अच्छे से पहले सबसे पहला काम होता है इसलिए पहले पेज में नहीं क्या है टेबल में क्या है FDI, FDI means क्या होता है जी Foreign Direct Investment Foreign Direct Investment अब दो को Foreign Direct Investment जो है किस State में कितना है तो और ये करोर में है तो UP में कितना करोर 490 Mumbai में 590 Karnataka में 660 Kerala में 560 करोर Delhi में 410 करोर Kampi में 510 करोर AP में 680 4 करोर और following graph shows the investment in different sector सारे State में तो आपका investment दिख रहा है लेकिन इस investment को किस कि सेक्टर में हम लोग डिवाइड के वो दिखा रहा है road path सारे State के लिए यह होगा road पे कितना परसेंट है 20 परसेंट टेलकम पे 13 परसेंट पावर पे 14 परसेंट IT पे 28 परसेंट सिनेमा पे 6 परसेंट समझ में आ रहा है इसे अधर है किट्चियन नंबाव वन यहानि अगर हमको मालनो रोड निकालना होता है मुंबई का सब लोग जब देना मुंबई का रोट पे की निकालना होता तो क्या करते फाइब नाइंटी का 20 परसंट सब लोग अच्छे से रहा को समझ लोग सका तो फिर कोश्चन पे तो भाम लोग करेंगे अगर करनाटका का कहे टेल कम तो क्या करते तो किसी का भी पूछेगा तो आप अच्छे से फाइंड कर सकते हो यही समझ में रहा है तो हम लोग कोश्चन पे आते हैं यह कोश्चन देखते हैं in which of the following pairs of states ratio of investment in the power sector 7 is to 8 in in which of the following pairs of states ratio of investment power sector 7 is to 8 समझ में आ रहा है कौन साथ दो स्टेट ले जिसमें पावर सिक्टर का इंवेस्टमेंट 7 is to 8 है अच्छा यह बताओ सब लोग यह सुचो पावर तो 14 परसेंट है तो सभी के लिए 14 परसेंट होगा 14 परसेंट पावर तो यूपी का भी 14 होता मंबई का भी 14 होता करनाट का भी 14 होता कर्नाट का भी 14 होता के लाग यह क्वेश्चन बरा बना दिया है क्वेश्चन को लेंदी किया लेकिन हम लोग अगर सोच मनाएं कि नहीं यह तो बहुत ही जी है कैसे तो दोनों में यह पावर तो सभी में 14 14 होगा तो पावर तो कटी जाएगा कैसी लो जाएगा तो वाइपवर नहीं लेंगे केवल 2 यूपी और के कोन साथ 2 स्टेट सेवएऍस टू टो यूपी ऑर के ला सोचो तो जाएगा तो तो देखो अध़क। नहीं हो सकता है यूपी ऊपी होगा यह नहीं तो बार बार सबको देखना पड़ता है देखना पड़ता है कि ने 490 का या अधर बुक्स होगरा मैं ऐसे ही solve किया होगा कि 419 का 14 परसेंट अब देखो दूसरा क्या है 419 के बाद दूसरा को देखो कि 590 है ना मुंबई तो हम लोग निकालते 590 का फिर 14 परसेंट फिर उसके बाद हम लोग निकालते 660 का 14 परसेंट फिर हम लोग निकालते 560 का 14 परसेंट फिर हम निकालते 410 का 14 परसेंट फिर हम निकालते 410 के बाद है 510 इंटू 14 परसेंट और सबसे लास्ट में जो है वो है 684 का 14 परसेंट इतना यह मतलब नहीं समझ में आ रहा है डाइरेक्ट बनेगा किस से फ्रांग इंवेस्टमेंट से तो इंवेस्टमेंट से डाइरेक्ट कौन कौन सा होगा तो 490 और 560 देख करके लग रहा है 7 is to 8 तो पता बढ़ा कोश्चन कैसे छोटा हो गया अगला कोश्चन वाट इस रिश्यों बिट्विन इंवेस्टमेंट रिश्यों पूछ रहा है तो चलो यानि दो टर्म होगा एक पाले एक बात में लिखेंगे कैसे पढ़ना है एपी आईटी और अदर्स यूपी तो हम लोग लिखी लेते हैं ना एपी का आईटी एपी आईटी और आंद्रपर्देश का आईटी और यूपी का अदर्स तो मताओ एपी 684 देख कर लग रहा है एटी फोर 684 है यान और आईटी कितना है 28 अब पर्सेंट क्यों लिखना नहीं लिखेंगे और दूसरा यूपी यूपी कहा है यहां 400 नपे और यूपी का क्या पूछ रहा है अदर्स अदर्स है 19 बताओ क्वेशन कितना इजी था 90 पर्सेंट नहीं लिखेंगे पर्सेंट नहीं लिखेंगे डारेक्ट शॉल्ब करो अब कुछ लोग को अगर टेबल याद है तो 19 यह संतावन 19 शक एक सो चौदा कुछ कर रहे हैं कि सार हमको तो चौदा का भी पहारा याद है काट दो चौदा दुना ठाइस आज चौदा तिया ब्यालेस और चौदा पचे संतर यानि एंसर क्या आगिया 72 is to 35 क्या कोई आप्शन है यह सर जी तो डाइरेक्शन पर ध्यान देना फिगर पर ध्यान देना फिगर समझ में आ जाए तो बहुत सारे कुश्चन का एंसर हम लोग बहुत असानी से डारेक्ट निकाल सकते हैं यह आया एंसर सी चले अफले कुश्चन के ओ क्या करा है total investment in road sector by the state road sector का total investment पूछ रहा है ऐसे बताओ by the state यह आई सारे state को लेंगे पहले का रोड निकालेंगे दूसरे का रोड निकालेंगे तीसरे का रोड निकालेंगे सबका निकालेंगे बहुत लेंदी हो जागा ते एक्जाम में छोड़ देंगे करें जबी जबाब दो कर तर्थ तो यह थो तो सबका निकालेंगे सबाइट कर देंगे करतेश के तब कर देंगे कुछ करेंде १ जल्दी से करें कि अचलती पə 490 प्लस 590 प्लस 660 प्लस 560 प्लस 410 प्लस 510 और प्लस 684 और सभी को add किया तो कितना है का जी किसे ने add किया 3904 और रोट पूछ रहा है तो 3904 का रोट देखो जल्दी कितना परसेंट है 20 पॉइंटी पॉइंट्व से मल्टिप्लाई करना कुछ लोग क्या करते हैं 255 से कट दिये फिर भाग दिया रहे इसका आर्थ क्या है ऑब बाइंट्व तो 3904 इंटू पॉइंट्व पॉइंट्व दो का पारा सब्सक्राइब वोड़ एंसर कितना एगा सब्सक्राइब करेंगे निकाल करके अपने अपलेंदी हो जाएगा आगला कुशन, FDI in cinema sector in Delhi is approximately what percent less than that in Kerala in others? केरला का others से डेली का cinema कितना percent कम है? तो केरला के others से? तो केरला का others निकाल लो, केरला, others और कौन कम है? डेली का cinema चलो केरला, केरला कितना है जी? 560, others कितना है? 19 percent, 19 का पार याद है जिनको, देखो जीरो से जीरो काटते हैं, फिर काटने वाला ये काम मत करना, कि 2 से 28 और नीचे 25 जाते हैं, अब मल्टिप्लाई करें और फिर लेंदी हो जाए, फाइब से डिवाइड करें, सीधा उन्निस क चाके 114, आउन्निस पच्छे 95 और 11, 106.4 और देल ही का सिनेमा, देल ही कितना है? 410, और उसका सिनेमा कितना है? 6 percent, 6 का टेबल भी आता है, 10 हटा लेकिन 6 का टेबल आता है, कितना होगा 6 का टेबल? 6 बंजा 6, 64 जा, 24.6, तो इसको मल्टिप्लाई कर लो, लेस हो गया तही कितना होगा? 81.8, अब कोश्यं का रहा है, ये तो हम लोग निकाल लिए कि केडला के अधर्स से देल ही का सिनेमा कितना percent कम है? तो किससे कम है येTechedo, लेस्ट कर लिखे सब्सक्राइब करेंगे लेस परसें तो एटी वन पॉइंट एट किस से कम है हंडिट सिक्स पॉइंट फॉर से इंटू हंडिट पॉसित कितना है का जी किसे ने निकाला अधिज्वल डेस्मल तो अपने अपर जाएगा एट वन एट जीरो जल्दी बो बागतेने आ रहा है शराशी प्रतिशात आएगा जीने 76.87 परसेंट क्या स्पास आ रहा है जी तो यह नियर अबाओ एप्रोक्सिमेटली का रहा है सेविंटी सेवन परसेंट हो बोली एट किसी को प्रावलेम समझना है कोशन हां सर देली का सिनेमा के ला के अधर से तो देली का सिनेमा निकालो के ला का अधर सिने कितना % कम है तो लेस परसेंट आ लेस परसेंट यहनी कैसे निकालते हैं तो बताया था लेस परसेंट निकालना है तो आप उपर में लिख दो कितना लेस है? Less that is difference divided by larger number into hundred percent तो यही हो गया लेस परसेंट अगला कोशन अफटी आइन मुंबई इन टेलकम सेक्टर एप्रोक्सिमेटली वाट परसेंट वाट परसेंट पूछेगा तो मैंने क्या बताया था वाट परसेंट जिसको निकालना है यानि जो निकालना है उसको उपर लिख दो इस आ नीचे जिसके सापेक्ष में रिस्पे निकालना है नीचे इन्टू हंडेट परसेंट तो का रहा है मुंबई टेलकम तो उपर में लिखेंगे क्या लिखेंगे मुंबई टेलकम और नीचे क्या लिखेंगे एपी आईटी एपी आईटी इन्टू हंडेट परसेंट यह हो गया अब Mumbai Telecom जल्दी तूड़ो Mumbai 590 590 590 है ना 590 ता 13 590 इंटो 13 Telecom 13 divided by APIT 680 680 पॉर्टर इंटो 28 28 इंटो हंडे बस कोशन समझ में आ रहा होगा केवल इसको सिंप्लिफाई कर देना है हो जाएगा आके पड़े या सर्टी सेवें मैं प्लॉक्टाराई ये फीगर कल मैंने दिया था आप लोगों को ये समस्टाराई और बताय था कि इस फीगर को कैसे पढ़ेंगे तो इसको कैसे पढ़ेंगे ये तीन फीगर है एक सर्किल में है देखो यहां सर्किल में है एक आपका ट्रैंगल में है एक आपका क्वार्ड्री लेटरल फॉर्म में है रोंबस सेप में है और 2011 2012 और 2010 इसको राडार ग्राफ करते है थ्री डाइमेंशनल में ये आता है तीन डाइमेंशन है तो थ्री डाइमेंशनल में फीगर ऐसे ही आएगा 3D Code 2 में बदल ले है अब यहां कंपनी का नाम दिया हुआ है कंपनीज है विप्रो, इन्फोसेस, HCL, टेक महिंदरा चार इदर हो गया जेंपक, रिलाइन्स, टाटा, TCS चाचाराट हो गया अब हम लोग को देखना सीखना है कि ये यानि विप्रो के तरफ हम लोग ये तीनों सिंबल देख रहे है विप्रो में इदर को ये ये वाला सर्किल में है और ये वाला कहा गया, ये कौाडिलेटरल में है और ये ट्रेंगिल में है, तो ये विप्रो के तरफ से नजर आ रहा है अगर question का है कि इसको पढ़ेंगे कैसे तो पता है ये center 0 होता है क्या होता है? 0 ये 10, ये 20, ये 30, 40, 50, 60, 70, 80 तो जब ये 80 है, 80 तक है दिया हुआ है यहाँ पे तो विपरो में देख रहाँ 80 तक है, infosys भी 80 तक है लेकिन अब देखे, income 2011 में कितना करोर है? ये करोर में है, in, करोर infosys देखो तो, 2012, जल्दी से देख के बताओ, infosys 2012 स्वेंटी करोर से सिक्स्टी करोर, कुछ लोग क्या करते हैं, कि कोश्चन को solve करने के पहले, कि सर ये बार बार जब figure देखेंगे, सब company का नाम लिख लेते हैं, और यहाँ 10 का figure, 11 का figure, 12 का figure लिख लेते हैं, कि बस उसी एक table के जैसा बना ले, जैसे यहाँ पर 10, 11 बारत, यहाँ पहला नाम लिख लेते हैं, जैसे विप्रो, दूसरा नाम क्या है, infosys, अब ध्यान दो, सब HCL, HCL के बार टेक महिंदरा, इससे क्या होता है, हमारा समय सेव होता है, बार बार अब को जाना नहीं पड़ता है, जैन पैक, और ऐसे करके सब company का नाम लिख लिया, यहाँ 10, यह 11, यह 12, अब अगर विप्रो देखना है, तब विप्रो देखो तो 2010 में कितना है, सब लोग दे 80, 80, तब विप्रों के सामने 80 लिख दिये 2010, 2011, कितना है, 50, यहाँ से काउट करो, यह 10, यह 20, 30, 40, 50, फिगर देखना है, 50, और 2012 में जल्दी देखो, 70, 70, तो बता, एक बार अगर हम लोग लिख लेंगे तो यह 5 कोशन का सीट होगा, ना तो सब सही हो जाएगा, बार बार नहीं देखना परेगा, इस फिगर में, इन्फोसिस, जल्दी से देखो, इन्फोसिस, यह 10, 10 पे कौन है, यह क्वाडिलेटर लग रहा है, 10, 10, उसके बाद, ट्रेंगल, ट्रेंगल काँ प है, 70, HCL में हो, HCL में 60, लास्ट से तीन है, 70, 60 इन्फोसिस, इस तो यह सरकेल वला है, 80, तो 2011, 80, इस उसके बाद, ट्रेंगल है, ट्रेंगल काँ नाटब में, 70, और यह 60, चलो आप टेक महिंदरा में आते हैं, यह 80 इदर से भी देख सकता है, यह 70, 70 पे ट्रेंगल है, ट्रेंगिल ते 2012 है 70 और 11 का 30 11 का 30 ये सर और 10 का 50 50 50 सही सही बोला ये सर बनाए है 10 20 30 40 50 बेरी गुल चलो जन पैट का बोलिए सर बारह का 40 बारह का 40 40 ग्यारह का 20 20 और फिर 60 60 दसका 60 ये सर जन पेक्ट के बाद है रिलाइंस रिलाइंस बारह का 80 और ग्यारह का 20 ग्यारह का 20 और फिर 50 दस के बाद है टाटा टाटा का 80 बारा का बारा का 80 और ग्यारा का 50 50 दस का 30 30 ऐसे टाटा के बाद सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि यह फीगर को आपने यह टेबल में उतार दिया और जैसे उतार दिया आप तो इससे आसान इससे इजी कोई कोश्चन नहीं होता है जब यह आने लगा था एक्जाम में ना तो किसी से सौल भी नहीं रहु रहा था रडार ग्राफ है रडार ग्राफ है सर इस वर तो मकरा का जाल जैसा फिगर आया था यह था लेकिन ऐसे पढ़ा जाता है और इस डंस से अगर आप टेबलर मे इंकम करूर में आफ एड कंपनी स्टाटा के सब का नाम दिया हुआ है और दोजार दस एक ग्यारा बारा यह टैरेक्शन है आपका रहा है इमांग एड कंपनी विच कंपनी अंस दा मैक्सिमम इंकम दूरिंग थ्री यहर्स तो इस ड्री यहर्स का टोटल सब का टोटल तो का रहा है कि किस कंपनी का तीनों वर्सों में तो तीन थ्री एर्स का तो वो चार्ट यह निकाले थी हर्स का चार्ट है तो तीनों वर्स का टोटल हम लोग निकाल लेंगे विप्रो का टोटल 80, 50, 130, 200, विप्रो का कितना आगया जी 200, 210, 200, विप्रो का 200, विप्रो का 200, इन फॉसिस का 140, और 210, 210, 210, टेक महिंद्रा, 150, 150, 150, 150, ऐसे ही 250, टेक Secret, 120, एसे ही सबका हम लोग लोग टोटल लितारी, रिलायंस तो कम ही लग रहा है, 80-150 ही है, यह भी कम ही लिकारा, विप्रो करके हैं से 200,omma स्केर, üकिस्ट, एसे हला है, रहना है, वह लिडियो अजर के और रहा है, एक्षियल से एक्षियल एक्ष्ट ना कुशन अग्णा निजी हो गया इंकम आप टाटा 2011 वाइड परसें लेस्ट दैन इंकम आप इनपोसिस दो जार बार तो टाटा 2011 में वी निकाले हैं यह सर टाटा 2011 कितना है है देखो टाटा दो जार एक्यार थाटी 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 यहां है दो जार एक्यारा 30 की 50 है जी इसे थाटी ग्यारा 50 है यह 50 है और दूसरा किसका इन फॉसिस्ट दो जार बारह 60 है सर ठीक से देख लिए यह सर 60 कितना परसेंट कम है कमी का परसेंट बताया थे 10 10 वाइं किस से कम होता है तो लार्जर से कम जब भी होगा तो लार्जर वाले से होगा वैसे भी कोशन में भी का रहा है इन फॉसिस के दो हजर बारह किया ऐसे जिससे कम कोशन भी का रहा है तो डिफरेंस भाइं इन फॉसिस 2012 इन्टु हंडड़ पॉसिंट यह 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 इस पर ध्यान दे रहा है से नहीं कि यह तक तो हम लोग आ गया है अधस बटा पचास कर देना बस एंसर सही हो जाएगा नू सर्ट फिर्टी वाइट रिंट्रेंस टो हटने और फिर्टी थे जाएट थेन फोड़ परसेंट अशन्ट अन्वल इंकम दो हजार दस एंदभ प्रॉपट और बिप्रोच आग्षाद परसेंट अन्वल इंकम तो जार बारह दो इंकम मालूम है तो प्टोचिन बढ़ है कि पहला किसका था रिलाइंस 2010 तो चलो नीचे लिखी देते हैं रिलाइंस कि दो हजार दस और विप्रो दो हजार बारा यह दोनों को है विप्रो दो हजार बारा इंकम पहले देख लो तो रिलाइंस 2010 कितना है 50 रिलाइंस 2010 पुछास है यह बार बार हमको पीछे जाने का विज़र थे हैं तो यहां क्या है रिलाइंस 2010 फिप्टी है यह सर यहां देखते हैं रिलाइंस 2010 2010 यह वला 50 और विप्रो 2012 जल्ली देखो विप्रो 2012 ट्रेंगल वला 70 70 अब कुशन क्या करा है प्रोफिट आप रिलाइंस इस ट्वाल परसेंट रिलाइंस का प्रोफेट पचास का 12% है सर एक्सपेंडीचर निकाल देजिये प्रॉफिट कोई ज़रूरी नहीं है एक्सपेंडीचर का पूछ रहा है तो लोग 88% कर लें यह सर 88% चलो ठेक है अब यह सब समझ में आ गया तो जब एक्सपेंडीचर सीधा हम लोग निकाल दे 88% वैसे ही विप्रो का 70 है 14 परसेंट हट गया तो कितना परसेंट बचेगा जल्दी बिताओ 86% और दोनों कांतर पूछ रहा है पाला ते यह जीरो हटा दो पांसे दो 44 आ रहा है 44 यह सर दूसरे का एकी जीरो कर दूसरे का 301 बाइवाइवालिस साथ अटे छपन और चार साथ 60.2 यह सर तो दिफ्रेंस पूछ रहा है 16.2 साथ दसमलाद दो मेंसे चावाली सगड़ा दो 16.2 अजय सब को अच्छे से दिख रहा है ना फिगा यह सर यह सर यह सर यह सर के वल ट्रेन में जो लोगों गे उनको नहीं दिख रहा हो तो ट्रेन में तो नेट चले बहुत प्रब्लम होता है घर में दिख था तो यह सर प्रफिट का रेश्यों प्रफिट का रेश्यों तो टेक महिंद्रा का प्रफिट पाला टेक महिंद्रा और दूसरा किसका है विपरो दो जार बारा में रोडोर यह सर यह सर यह दोड़ों टेक महिंद्रा यहां है एक ग्यारा वाला पीगा सर्किल वाला यह है थर्टी है सब थर्टी और प्रॉफिट है यह एक्स्पेंडिचर खर्च किया 82 परसेंट यानि प्रॉफिट कितना 18 परसेंट 18 परसेंट और विप्रो का देखें धूड़िए विप्रो सेवंटी सर्थ दोजर बार में 70 और उसका खर्च है 84 परसेंट यानि प्रॉफिट 16 परसेंट तो कितना इजी है 29 जा 28 जा 27 इसी को प्रॉफिच्छ इसी को प्रॉबलें नूसर अखला कोश्य है रेश्यो आप टोटल इंकम आप HCL एंड टेक महिंद्रा ओर गीवेल पिरियाइड किसका थिसना पूछ रहा है HCL और टेक महिंद्रा HCL और टेक महिंद्रा तो HCL का टोटल पूछ रहा है तो HCL में आजाओ पहला वाला कितना है दूसरा वाला कितना है HCL में 10 नहीं है एक है 60, 70, 80 60, 80, 70 60, 70 तो अब तो राडार ग्राप कभी भी आएगा बहुत आसानी से बना सकते हो क्या किसी को प्रॉब्लम हो रहा है नो सर तो जब एक और राडार ग्राप देखते हैं क्या लिखा हुआ है नंबर ओफ इंजिनियरिंग कॉलेज सरकिल वाला जो है नंबर ओफ इंजिनियरिंग कॉलेज है उसके बाद मेडिकल कॉलेज यह स्कॉायर से है और मैनेजमेंट कॉलेज यह ट्रेंगल से है समझ मैं रहा है कि यह सरकिल है और यह क्वाड्रिलेटरल है मेडिकल कॉलेज और मैनेजमेंट कॉलेज ट्रेंगल है चाहो तो यहां भी लिखके निकाल दो अच्छा अगर मैं पूछू कि क्या आप टोटल इंजिनियरिंग कॉलेज बता सकते हो अभी आपने वैसा कोशिंद किया जल्दी बताओ जैसर पाले में बताओ इंजिनियरिंग कॉलेज कितना है जल्दी से चलो हम लोग का यार्व सर दिकने रहा हूँ डितेल में कुछ दिक ही नहींग है इंजिनियरिंग कॉलेज मैं बोल ला हूं दिखा रहा हूं दोगो यहां पर इंजिनियरिंग कॉलेज है पहले इंजिनियरिंग कॉलेज को देखते हैं यहां है फिर उसके बाद देखते हैं कहां यहां है यानि सबसे पहले क्या था 50 फिर क्या 60 फिर क्या 10 20 30 सब हम लिग दे है इसके बाद यहां पे है इसके बाद यहां पे है देखो यह ग्राफ ऐसे ही पकर के चले हो यहां है वैसे ही जाना होगा इस ग्राफ पकर के यहां पे है फिर इस ग्राफ लेकर के जाएंगे यहां पे है तो रेड से जो मैंने टिक लगाया वो सब आपका यह रेड रेड वा तो यह रेडवाला जो था यह सब इंजिनियरिंग कॉलेज है अब हम लोब मेडिकल को देखते हैं मेडिकल कॉलेज पहले मेडिकल कॉलेज कितना नजर आ रहा है फिर मेडिकल कॉलेज यहां है फिर मेडिकल कॉलेज यहां है फिर मेडिकल कॉलेज यहां है फिर मेडिकल कॉलेज और बाकी जो बच गया मैनेजमेंट कॉलेज तो चलो हम लोग सबसे पहले इंजिनियरिंग कॉलेज में देखें कितना है। यह 0, यह 10, 20, 30, 40, 50, तो 50, 60, मैं लिग दे रहा हूँ, वीडियो जब अच्छे से नज़र आएगा या उसको बढ़ा करके फिर देख सकते हूँ, 30, प्लस अगला है 60, प्लस फिर अगला है 30, फिर है आपका 70, फिर है 30, और फिर है 40, कितना फिर हो गया है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, टोटल 8 है, 3, 1, 4, 4, 4, 8, ठीक है, उसके बाद हम लोग मैनेजमेंट कॉलेज का लिखते हैं, इस और इवे यह मेडिकल का, अजया इसको अड़ करोगे, वो भी लिख दे, इसको अड़ करोगे तो आएगा 370, और हम लोग अगला देखें, मेडिकल कॉलेज, मेडिकल कॉलेज में कितना कितना है, क्या नहीं जरा रहा है पहला देखो तो? 20, जोटो, 20 है सर, मेडिकल कॉलेज सब्सको देख रहा है, 20, 20, 20 सर, प्लस, 50, 50, 50, प्लस, 70, 70, प्लस, फिर 50, प्लस, 40, 40, 40, प्लस 60, सबको एड करोगे तो यह आजाएगा 320 तो इसके बाद है management college management में देखो फिर्ष्ट कितना है 40 40 अगला है 80 फिर 50 20 20 20 60 इसके बाद फिर 40 40 70 फिर 40 60 और इसको एड करोंगे तो आएगा 420 इसके बाद फिर्ष्ट करने का फिर तो कोशन ही जी हो गया आप ऐसे लिख लो ग्राप को अच्छे से देख लो ग्राप देखने तो सब सब्सक्राइब को आचुका है ठीक है कि विजबिलेटी थोड़ा कम होगा तो दिक्कत होगा नहीं तो ग्राप समझ में आ चुका है कि कि किसी भी धंकाओ यह सब क्या सो कर रहा है यह सब नंबर आफ कोलेजिस को सो कर रहा है कि इस किसके चिस का हैं इंजिनियरिंग का मेटिकल का और रोशना है यild macaron का है उसके आपका management का है, total engineering college कितना है? 370, total medical college कितना है? 320, total number of medical college 320, management college 420, तो पहला question क्या है? उच्छ पे आते हैं, total number of engineering college is what percent more than total number of medical college, total engineering. और total, medical. तो पहले देखो, engineering total हम लोगोंने कितना देखा है? देखिए तो, 370, medical total 320, तो ये है 370 और ये है 320, question क्या का रहा है? अब question साथ आपको समझ में आजा है? हाँ, question को पढ़े लिए, what percent more than total of medical? तो 50 जादा है, 50 जादा है, 50 जादा है? आप से नहीं होगा है. आप से नहीं होगा है. आप से नहीं होगा है, total engineering, total medical से कितना percent अधिक है? कितना अधिक है? more percent पूछ रहा है. तो यहां हम लोग लिखेंगे more percent. बताओ, कितना more है तो पचास, किस से more है? तीन सो पिस C, इन्टू, 100 percent. concept तो सारे question का ऐसे ही निकलेगा. Option C होगा, sir. Option C, यह आलगा 15.625 percent. बोलिए, किसी को problem इस question में? अखला question. अखला question. अखला कोशल, what is the ratio of the number of engineering college to data management college? टोटल इंजिनिरिंग कितना था, जी? 370, sir. 370. इंजिनिरिंग. 3742, sir. 37 to 42. हम लोग चार्ट बना चुके हैं, जो लोग वो नहीं बनाते तो उनको बार बार पढ़ना पढ़ता. हम लोग इसको निकाल चुके यानि मैं पहले ही बताना चाहरा हूं कि एक पर में चार्ट बना लो टोटल इंजिनेरिंग आप निकाल चुके हो तो बस यहां लिए तो टोटल इंजिनेरिंग था कितना 370 और टोटल मैनेजमेंट कितना है तो रेश्यों क्या हो गया 37 is to 42 हुर्ट इंजिने निकी समझ में आ रहा है यह सर्थ आयूसी जोनो आयूसी बोले जिसी डीपक तुमारा एग्जाम तो हो गया होगा किया सर्थ एग्जाम हो गया तुमारा यह सर् तो इतरह धीमे आवाज में क्यों बोलते हो थो थरह बोल्ड ली बोलो ना कि एग्जाम में जाते हो देख कोष्ध तो वहीं आया था सारा एक्जाम में जैसा मैंने बताए था कोश्ध दो बनने वाला तक डर क्यों रहता है में रहता नहीं तरकिंगु फ्र्रेस्टेशन बनता है तो लहकौप्राक्टिस होगा ऐसे लग रहा था कि कोईुजिशंट नहीं समझ में रहा है नहीं जिसंग आप यह प्रेलिम को क्या थो खेंसान कि दूसे रहा हैoug जो इसहां नहींुट अब वह नहीं करने लिए scientists मुत्रेएं कंप आता रहा है कुछिए देली का सभी कॉलेज कानपूर का निकाल लो और कानपूर का भी निकाल लो तो देली में कॉलिज है एक ये है एक ये है और एक ये है 80 है 70 नहीं है 60 है और 50 है 80 प्लस 60 प्लस 50 यही है देली का कॉलिज कानपूर में है ये कानपूर कहा है कानपूर उपर है कानपूर में एक फिगर यहां है 10 20 एक यह 20 पर है तो एक हम लोग फिगर लिखेंगे यहां कानपूर में 20 प्लस दूसरा फिगर है 30 के बाद 40 चलो 40 ले ले प्लस तीसरा है 40 के बाद 50 50 ले लो 8 से 14 पाच उनिस यह 190 आ गया और यह 110 आ गया क्वेशन बन जाएगा क्वेशन बन गया प्रसेंट पूछ रहा है नहीं केवल पूछ रहा है कितना परसेंट नहीं है अच्छा इंग्लिश में मोर है इंग्लिश में मोर है तो हिंदी में कितना परसेंट अधिक छुटा होगा अधिक है तो कितना होगा जी 80 divided by 110 into 100 80 by 110 तो 7 तो पॉटन दीप जो थी कल क्लास के बीच में से उठकर कहां भाग गई थी और अधिक हो गया थे खुडी से थी जाइनी नहीं हो रहा है तो शल्य यह मोर परसेंट है अधिक है अधिक है अधिक है टैसे और आपनों का श्राम तेलिक देघर हो क्रिष्ण अधन सुक्ला समझ में आ रहा है हां से समझ में आ रहा है थोड़ा ध्यान से देख रहे हैं सर पहली बार ये राडार ग्राफ पढ़ रहे हैं आधि से लिए सचेन तुम्हों तो दिख नहीं रहा होगा ने शर दिख रहा है अरे तु ट्रेन में दिख रहा है सक्षी क्लियर है यह सच्छी यह सच्छी क्लियर है ओके लाइक ब्रावला कुशन देते हैं अप महनते हैं करो डाटा जो नहीं दिखेगा मैं लिख दूँगा नंबर आप मेडिकल स्टूडेंट इन इच सीटी ट्वेंटी टाइम्स दा नंबर आप मेडिकल कॉलेज इस लाइन का अर्थ हुआ सभी सहर में मेडिकल विद्यार्थी की संख्या कॉलेज की संख्या का 20 गुना है 20 टाइ तो आगे क्या कारा है? and if the number of medical student in each city is 20 times the number of medical college in that city and 90% of them are placed in each city, 90% of them are placed in each city, 90% of them are placed in each city, 90% of them are placed in each city. तो मुंबाई में जो कितने लोगों को जॉब हुआ और चिन्नाई में कितने लोगों को जॉब हुआ दोनों का रेशियो पुछ रहा है वैबो सरवास्तो कोश्चन समझ में आ रहा है सुदाँ in the comments वैबो, मेरा स्ट क्वरन को ऺहा है तो सरवास्तो को भाजस्तो कितने पूंरे सुँछन ठेयर Data में मेरा डाल्रे रहाया? जिएकंडर ठेय है कंवडी जैर? सुछन ठेयर व्यार प्रिकी जैराए सकते मेरा हुआ का डैस डैसेस बाल बनाचर मेरा सिर्फ क्लियर दिख रहा है जिसको समझ में नहीं आरा उसको क्लियर नहीं दिख रहा है कि नंबर अब मेडिकल इस्टुएंट जो है नंबर अब कॉलेजिस का ट्वेंट इस्टुएंट की संख्या कॉलेज की संख्या कभी स्गुना और रेश्यू जो पूछ रहा है किस किस सहर का तो का और उसमें क्या का इस्टुएंट तो मालूम हो गया अनब्बे परसेंट नाइंटी परसेंट को उसी सहर में जौब मिल जाता है तो दो सहर उन दो सहर का नाम है मुंबई और चिन्नई में जिनको जौब मिला उनका रेश्यू बताना है तो पहला नाम है मुंबई और दूसरा है चिन्नई सब लोग ध्यान देना तो मुंबई में मेडिकल मुंबई मेडिकल मेडिकल है मुंबई में स्क्वायर वाला ये 50 सर 50 सर 20 30 40 50 गुट 50 और चिन्नई में बता चिन्नई में 70 है सर चिन्नई में 70 ये वाला फिगर 70 कमें.. तो आंसर होगए qualify 57 कहा कर आँ क्याता हुना सरerve, यह पुछ रहा है कहा धा की कुछ और पूछ रहा हैं के एक,Mr. आसर पाम बणोर मिंप कि को Sandato जुच औरमां hayır कुछ पूछ और नहीं बता है स्टून कह रहा है 아니 रागनी मेरे कुछ सुन पा रही है रागनी नैंसी ये सर पूछ क्या रहा है यहीं पूछ रहा है कि कुछ और पूछ रहा है से स्टुडेंट का नमबर पूछ रहा है इसका 90 पॉछ रहा है इसका इसका नाइन्टी पॉछ बनाया चलो हां ठीक है कि तरह बड़ा कोशिशन देखके लगा थे कि एक्जाम में लगब लोग छोड़ देंगे पढ़े जब तक पढ़ेंगे दो बार तक लगेगा समझ में आया नहीं है चलो आगे बढ़ते हैं इतना बड़ा कोशिशन क्यों देखना यह क्वेशन आपको सॉल्ब करने के लिए दे रहा है number of candidates in lakh appearing in an entrance exam from six different city and ratio of candidate passing and failing in the same छे विबिन सहर से किसी प्रवेस परिक्षा में सम्मिलित होने की संख्या लाख में है और pass और fail का ratio दिया हुआ है figure दिख रहा है क्या yes honor yes okay okay अंठ अपर अच्छे से दिख रहा है अपड़ों अजय दिख रहे हैं आपच्छे से दिख रहें ना सब्सक्राप से दिख रहें yeah we be a अच्छे दिख रहे हैं तर लेगभी गज्टेशन नमबर अगला 60 बनाना आपको है कुश्षन दिखा रहा हूं वाट इस इस आप नमर ओड़ कैंडिडेट फेल तो डाइब फेल CTD का तो दोस फेल CTD का तह पहले फेल D का निकालेंगे बाद में फेल A का निकालेंगे क्या अनुस्का समझ में आ रहा है अलग फिगा नमबर अप कांडिडेट अपेरिंग फर द एक्जाम फ्रॉम सिटीजी इज वाट परसेंगे नमबर अपन परसेंगे वाट परसेंगे एक तमराम से सॉल्व हो जाएगा अगला नमबर अप कांडिडेट पासिंग इन एक्जाम फ्रॉम सिटीफ इज वाट परसेंगे टोटल नमबर अप कांडिडेट अपरिडेट अपरिक्षा में सम्मिलीद कुल विद्द्यार्थियों का कितना परसेंगे सहरेफ का उतेन, सहरेफ से पास और रहींचे टोटल, अगला गुशिए,